Hello everyone, welcome to my YouTube channel UNIPEAK. आज के वीडियो में हम जानेंगे Capacitor panel के बारे में। तो आइए स्टार्ट करते हैं। तो Capacitor panel अगर मैं आसान शब्दों में आपको समझाऊं तो capacitors को, काफ़ी सारे capacitors को एक सिंगल यूनिट में अरेंज करना, ठीक है, तो उसी को Capacitor panel कहा जाता है, ठीक है। और ये capacitors क्या है, एक तरह का इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट है जो कि इलेक्ट्रिक एनर्जी को स्टोर करता है और अक्सर ये क्या करता है, पावर को रेगुलेट और स्टेबलाइज करता है इलेक्ट्रिकल सिस्टम में, ठीक है, सब स्टेशन वगैरह में, ठीक है। तो काफ़ी सारे capacitors को कंबाइन करके ही पैनल बनता है और जब ये इकट्ठा जुड़ता है तो एक एनर्जी मतलब प्रोवाइड करता है और उसको स्टोर किया जाता है। और ये ही क्या करता है, फ्लक्चुएशन के दौरान इलेक्ट्रिकल सप्लाई मेंटेन करके मैनेज करके रखता है, ठीक है। और पावर जो भी आउटपुट मिलने वाली है कंज्यूमर्स को, ठीक है, या कहीं पे भी या किसी इंडस्ट्रीज़ में, तो उसको क्या करता है, रिलायबल आउटपुट देता है और स्टेबल फॉर्म में देता है, ठीक है। तो आप देख सकते हैं ये इस पिक्चर को, ये क्या है, आउटर व्यू आप देख सकते हैं Capacitor panel का है, ठीक है। तो फंक्शन भी खासकर अगर आपको Capacitor panel समझ आ गया तो फंक्शन भी सेम ही है। तो फंक्शन क्या है Capacitor panel का, कि ये हेल्प करता है कि पावर को रेगुलेट करने में, स्टेबलाइज करने में, जो भी electricity का फ्लो है उसको स्टेबलाइज करने में मदद करता है, ठीक है, मेन यही है। और ये electrical energy को स्टोर करता है जब ज़्यादा सप्लाई हो, ठीक है, एक्सेस सप्लाईज के टाइम, और रिलीज़ करता है, एनर्जी देता है जब हाई डिमांड हो, मीन्स जब शॉर्टेज हो electricity तो उस टाइम भी ये स्टोर करके रखता है electricity, और ज-, जब टाइम आता है हाई डिमांड का तो फिर ये रिलीज़ कर देता है, ठीक है। उसके बाद क्या करता है, ये हेल्प करता है मेंटेन करने में कंसिस्टेंट power supply को, मीन्स सेम जैसे पावर पहले आ रही थी वैसे चलती रहे, तो वो किसका काम है, Capacitor panel का काम है कि सेम सेम पावर, ऐसे नहीं कि अभी बंद हुई लाइट, ठीक है, electricity चली गई और एकदम से आपको करंट फ्लो करता हुआ ऐसे शॉर्ट सर्किट हो जाए, तो वो कंसिस्टेंट power supply रहे हर जगह, तो इसलिए Capacitor panels लगाए जाते हैं ताकि जो भी power surges है, जो सडन, अ, पावर जो आ रही है उससे बचा जा सके, ठीक है, और हमारे कोई भी सेंसिटिव इक्विपमेंट्स हैं वो डैमेज ना हो, इसलिए Capacitor panels का यूज़ किया जाता है, ठीक है। अब आप ये देख सकते हैं थ्री फेज Capacitor panel. तो हम Capacitor panels को यूज़ क्यों करें, वही जो फंक्शन है घुमा फिरा के फिर वही हमें इसका आंसर देना है कि जो Capacitor panel है वो हम यूज़ किया जाता है, उसको हम यूज़ करते हैं ताकि जो सप्लाई है, इलेक्ट्रिक सप्लाई है, उसको मेंटेन करके स्टेबलाइज करके भेजा जाए, ताकि मेन fluctuations ना हो जब भी वो पावर सेंड हो गई, ठीक है, सेंडिंग टू रिसीविंग एंड, ठीक है।
अगला पॉइंट है कि ये हेल्प करता है इलेक्ट्रिक इक्विपमेंट को बचाता है, ठीक है, ताकि डैमेज ना हो। डैमेज किस वजह से होगा? अगर sudden power surges की वजह से अचानक से पावर जो बढ़ रही है उसकी वजह से डैमेज ना हो इक्विपमेंट, तो वो Capacitor panel उससे बचा के रखता है। एक प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट हम बोलें इलेक्ट्रिकल सिस्टम में, that is capacitor panel है। और ये क्या करता है, ये चीज़ का ध्यान रखता है कि डिवाइस को एक consistent और स्मूथ फ्लो ऑफ electricity मिलता रहे, ठीक है। अच्छे मतलब सही जो भी जैसे चल रही थी electricity, जैसे जैसे आ रही थी वैसे ही चले इक्वल अमाउंट में, ठीक है, और स्मूथ फ्लो में electricity चले, ठीक है। तो ये ये इंश्योर करता है। और ये ओवरऑल reliability और efficiency जो भी है electrical system की, उसको क्या करता है, इन्हांस करता है, बढ़ाता है, efficiency efficient बनाता है electrical system को Capacitor panel, ठीक है। तो I hope आपको Capacitor panel से रिलेटेड सारी जानकारी पता चल गई हो। आप इसका अंदर इंटरनल व्यू भी दे सकते हैं Capacitor panel का। तो अगर आपको वीडियो पसंद आई तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए और बेल आइकन को भी हिट कर दीजिए ताकि आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको बिल्कुल टाइम पर मिल जाए। Thank you for watching it.